Hello and welcome to the Diaspora Study, a better way of learning. हम लोग आज वीडियो में बात करने वाले हैं इंडिया और चाइना जो ट्रूप्स जो है क्लैश ऑफ किए हैं December 9 को, और उसका इन्फॉर्मेशन जो है अभी रिसेंटली मंडे को दिया गया है। इस क्लैश ऑफ में बहुत सारे सैनिक घायल हुए हैं, तो इसके बारे में बात करेंगे। बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया आर्टिकल्स भी इसको कवर किया है। जो क्लैश ऑफ हुआ वो December 9 को हुआ है और इसमें कुछ कुछ minor injuries आई हैं Both sides में। इमीडिएट कॉज क्या हो सकता है, तो रिसेंटली जो अभी है चाइना ने अपोज किया था जो Operation Yudhabhyas हुआ था इंडिया और यूएस का जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज हुआ था Auli में। Auli जो है Uttarakhand के पास है। तो यहाँ पे रिसेंटली जो है एक जॉइंट ऑपरेशन हुआ था, युद्धाभ्यास हुआ था। तो चाइना का कहना है कि ये जो है वायोलेट करता है 1993 और 1996 के border agreements को। तो जैसे ही चाइना इसको अपोज किया उसके जस्ट बाद ही एक क्लैश ऑफ होता है इंडिया और चाइना के बीच में। इंडिया जो है जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी भी इस साल हेल्ड कर रहा है, तो इसके कारण भी बहुत सारे tensions line of actual control के आसपास हो रहे हैं। आगे हम लोग बात करें तो जो है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश जो है इंडिया का पार्ट है और चाइना का कहना है कि एक डिस्प्यूटेड रीजन है, तो इसके लिए बहुत बहुत बार जो है यहाँ पे क्लैश ऑफ होना हो जाते हैं। तो हम लोग बात करें तवांग वैली, जो रिसेंटली अभी क्लैश ऑफ हुआ है वो हुआ है तवांग वैली में। अरुणाचल प्रदेश के वेस्टर्न साइड में जो है तवांग वैली सिचुएटेड है और वहाँ पे जो अभी रिसेंटली इंडिया और Chinese troops के बीच में क्लैश ऑफ हुए हैं। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश का जो बॉर्डर यहाँ पे आसाम से शेयर करता है और यहाँ पे नागालैंड है। अरुणाचल प्रदेश का जस्ट वेस्टर्न साइड में यहाँ पे भूटान है और this part are the Chinese parts. तो यहाँ पे अभी रिसेंटली जो है कुछ 300 ट्रूप्स जो है एंटर करने की कोशिश कर रहे थे तवांग वैली में। मेजरली कोई हिल जो आ, में भी कैप्चर करना चाह रहे थे तो उसके लिए यहाँ पे एंटर करने की कोशिश कर रहे थे, या फिर मे भी हो सकता है कि पेट्रोलिंग के टाइम में, बट पेट्रोलिंग करने में भी तो 300 ट्रूप्स एक बार में एंटर नहीं करते हैं। तो यहाँ पे जो रिसेंटली अभी क्लैश ऑफ हुई है line of actual control, line of actual control जो है Indian इंडो चाइना वार के बाद जो है यहाँ पे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल दी गई थी। तो रिसेंटली जो अभी है यहाँ पे ये है तवांग वैली, यहाँ पे जो है क्लैश ऑफ हुई है। और बता दें कि 2020 में जून में भी लद्दाख, eastern Ladakh में जो है गलवान वैली में भी ऐसे ही कुछ क्लैश ऑफ हुई थी, तो वहाँ पे जो है काफ़ी deadly सिचुएशन हो गया था। और अभी तो ये यहाँ पे disengage भी कर लिया गया दोनों ट्रूप्स को।
Galwan valley Galwan valley incident भी बहुत ही काफ़ी डेडली था। यहाँ पे लगभग बहुत सारे सोल्जर्स मारे गए थे, शहीद हो गए थे। ये है अरुणाचल प्रदेश और this part this part is the Tawang region. यहाँ पे जो है 300 ट्रूप्स एंटर करने की कोशिश कर रहे थे, बट यहाँ से Indian साइड से भी दोनों ट्रूप्स आपस में मिल के यहाँ पे क्लैश हो गया है। बता दें कि यहाँ पे जो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के आसपास के रीजन में कोई भी फायरिंग नहीं होती है, बट जो वेपन्स यूज़ किए जाते हैं वो कुछ इस प्रकार के सिकल्स वगैरह यूज़ किए जाते हैं, जिससे कि दोनों साइड जो है एक अंडरस्टैंडिंग है कि कोई भी वेपन यूज़ नहीं करेगा, कोई भी फायरिंग नहीं करेगा, बट जो कभी-कभी ये सारे वेपन्स यूज़ किए जाते हैं आपस में लड़ने के लिए। हालांकि जो अभी है बोथ साइड्स ने बताया कि इमीडिएट बेसिस पे डिसएंगेज कर लिया गया है, यहाँ पे कमांडर्स की बात हुई है और पीस और ट्रैंक्विलिटी को मेंटेन करने के लिए दोनों साइड ने आपस में बात की और दोनों साइड्स के जो ट्रूप्स हैं उसको डिसएंगेज कर लिया गया है। तो आई होप कि ऐसे जो और भी क्लैश ऑफ है फ्यूचर में ना हो और दोनों साइड जो है पीस मेंटेन करे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।